Hello friends, welcome back again in Technical Gyan. Friends, Technical Gyan में आज बात करेंगे एक Ampere में कितने वोल्टेज होते हैं और उसका Full Detail में बात करेंगे। सिंगल फेज सिस्टम में कितने Watt होंगे थ्री फेज में एंड डीसी में भी कितने वोल्टेज होंगे उसके बारे में बात करेंगे। अभी स्टार्ट करते हैं और दिखाते हैं आपको कि थ्री फेज सिस्टम में कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो थ्री फेज का जो स्टैंडर्ड वोल्टेज होता है, पावर का फॉर्मूला होता है P is equal to under root three V I cos phi. इसी से हम इसको कैलकुलेट करेंगे। तो जैसा कि अंडर रूट थ्री की वैल्यू 1.732 होती है, वोल्टेज हम स्टैंडर्ड वोल्टेज जो थ्री फेज सिस्टम का 415 होगा, पावर फैक्टर 0.99 लेंगे और Ampere एक Ampere में निकालना है तो 1 Ampere हम कैलकुलेट करके चलेंगे। अब इसको पावर के फार्मूले में पुट करेंगे तो वैल्यू को जब हम मल्टीप्लाई करके निकालेंगे तो 711.5 वाटेज आएंगे। तो फ्रेंड्स ये तो थ्री, थ्री फेज सिस्टम में हो गया, मीन्स जहाँ पे हमारा थ्री फेज सिस्टम वहाँ पे पावर एक, एम्पियर, एक Ampere में जो हमारे वाटेज है 711.5 वाट आर है। अब हम इसको सिंगल फेज सिस्टम में चेक करते हैं।
सिंगल फेज सिस्टम में जैसे कि हमारा स्टैंडर्ड वोल्टेज होता है पावर का, P is equal to V I cos phi, इसमें रूट थ्री की वैल्यू नहीं होगी।
स्टैंडर्ड पावर का formula
तो अगर हम इसमें वोल्टेज लेते हैं तो सिंगल फेज का हमारा जो वोल्टेज होगा उसका रेंज होगा 220 से 230 या 240 के बीच में होगा। मैं यहाँ 220 वोल्टेज कंसिडर कर रहा हूँ। पावर फैक्टर 0.99 होगा और एक Ampere हमें कैलकुलेट करना है तो 1 Ampere हम इसमें लेंगे। अब पावर के फार्मूले में इसको पुट करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी 217.8 Watt. तो सिंगल फेस में जो इसका वाटेज होगा एक Ampere में 217.8 Watt होंगे। इसमें वोल्टेज अब आप जो है 220 वोल्ट कंसिडर किया गया है। डीसी सप्लाई में अगर बात करें पावर का जो standard formula P is equal to V I V I है, तो जो वोल्टेज हमारा होगा 220 होगा और Ampere हमने एक Ampere कंसीडर किया तो जो पावर का वाटेज निकलेगा वो 220 Watt निकलेगा। तो इस तरह, इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हैं three phase, single phase and DC supply में कि वाटेज कितने होते हैं एक Ampere में। मिलते हैं ऐसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।